तो हमारा यहाँ पे कुछ खास जानकारी नहीं थी पटना में, क्योंकि हम लोग गांव एरिया से आए थे। तो यहाँ पे कुछ मकान लेने गए थे, उन्होंने मकान दे दिया, आधार कार्ड देखा तो उन्होंने जाति धर्म देख के कहा कि यहाँ नहीं रख सकते हैं, बाहर कर दिया वहाँ पे। हमारे एक दिल्ली के हमारे एक मित्र हैं मिश्रा जी, उनके यहाँ गए थे किसी काम से ऐसे ही करने, तो चाय पीने, और उसके बाद जब गए तो देख रहे हैं कि वो बर्तन चेंज कर दिया कि भाई ये, ये इनका बर्तन अलग हमारा अलग। कि वर्षों बाद जब लोग आपसे मिलेंगे तो आपसे हैसियत पूछेंगे, आपकी खैरियत पूछने वाला कोई नहीं रहेगा यहाँ पर। इसलिए हर हाल में जय हिंद। बेहतर से बेहतर होने का तलाश करें, मिल जाए नदी तो समंदर की तलाश करें। टूट जाते हैं शीशे पत्थर की चोट से, पत्थर टूट जाए ऐसे शीशे तलाश करें। आज हम आपसे बीच में बात करते हैं अपने बचपन के कुछ कहानियों के। बचपन में एकदम जैसे गांव की एक ज़िंदगी होती है, कहीं से जाओ लकड़ी तोड़ के लाओ, आम तोड़ के लाओ। बचपन में हम लोग के घर पे गाय वगैरह भी थी, छोटे छोटे जानवर वगैरह ये सब के पालने में इन लोग के लिए करते रहो। ये सब करते करते बचपना निकल गया। बचपन से ऐसे ज़िंदगी चल रही थी नॉर्मल एक मिडिल फैमिली के तौर पे। बचपन में हम बहुत बदमाश थे, मेरी मम्मी को सबसे ज़्यादा परेशानी थी। कोई जॉइंट फैमिली होने की वजह से क्या होता था कि परिवार में बहुत लोग रहते थे, मोहल्ले वाले, पड़ोस वाले, और उस समय मोबाइल वगैरह नहीं होती थी, हम लोग यही गुल्ली डंडा वगैरह वाला खेलते रहते थे। डेली किसी न किसी से हम झगड़ा किए रहते थे। मेरी मम्मी परेशान होकर रहती थी, करेगा क्या ज़िंदगी में, बहुत परेशानी हो जाती थी। और इस बीच मेरे पिताजी जो थे वो अलग अलग जगहों पे वर्क करते रह गए, कभी शिप बिल्डिंग में, कभी पाइपलाइन में, कभी फॉरेन में, अलग अलग जगह पे एक स्टेबल नहीं रहा, जिसका खामियाजा हम लोग को आगे जाके बहुत बड़ा भुगतना पड़ गया था। और बचपन में थोड़ा सा फाइनेंशियली प्रॉब्लम होने की वजह से हर चीज़ लिमिटेड तौर पे मिला। स्कूल हम एक नॉर्मल से स्कूल में गए और पेंसिल वगैरह तक का भी बचपन में हिसाब मिलता था। पेंसिल खरीद के आती थी, उसमें से आधा काट के आधा तुम लो आधा तुम लो, तुम्हारा पहले कैसे ख़त्म हो गया, तुम्हारा ज़्यादा कैसे चला, काफ़ी ये सब समस्याएं थी। घर के आगे एक कॉलेज था, उस कॉलेज में हम लोग जाते थे देखने के लिए, किसी का पेंसिल तो छूट नहीं गया, किसी का पेन, मतलब जो कुछ किसी किसी का रह जाता था छुट्टी के बाद तो लेके आते थे लोग, या फिर किसी का मतलब कोई किसी के पेज में, किताब में, कॉपी में कुछ कुछ पेज सादा बच जाता था तो हम लोग उसको कलेक्ट करके ले आते थे और मम्मी को देते थे। मम्मी देखिए इसमें दो पेज सादा है, इसमें तीन पेज है, वो सबको ले आके एक जगह बनाते थे। मम्मी उसको सुई धागा से सिल देती थी और उसको हम लोग एक कॉपी बना लेते थे। आज भी आदत उसी में है, ये आज महंगी कॉपियों पर तो हाथ ही नहीं चलता है वहाँ पर, उसी भी आदत लग गई है वहाँ। शुरुआत में हम जब एट पास किए तो वहीं से हमको फ़ौज में जाने का थोड़ा सा जुनून लगा कि हमको फ़ौज में जाना चाहिए। तो हम नाइन्थ में जब पढ़े थे, सैनिक स्कूल का एंट्रेंस का एग्जाम दिए, उसमें मेरा सिलेक्शन ही नहीं हुआ, पता नहीं क्यों सैनिक स्कूल में नहीं हुआ। तो फिर हमने पॉलीटेक्निक का दिया, तो पॉलीटेक्निक के भी उसमें देखिए एक्चुअली क्या है कि जो एकेडमिक पढ़ाई होती है उससे थोड़ा सा बेटर होता है जो कॉम्पिटिटिव होती है। तो आठ के बाद ही सैनिक के लिए एक कॉम्पिटिटिव वाला माहौल आ गया था। फिर पॉलिटेक्निक में दिए, उसमें रैंक अच्छा नहीं आया तो हम कहे छोड़ो अब नॉर्मल टेंथ यानी मैट्रिक करते हैं, उसके बाद इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद फिर हम लोग ने सोचा कि एनडीए का देते हैं। इस बीच ए आई ट्रिपल हम लोग के वक्त में होता था, ए आई ट्रिपल ई उसको दिए। आई I T के दिन तो हम सोए रह गए थे वहाँ, मतलब एग्जाम ही नहीं दे पाए। और फिर एनडीए के गए सिलेक्शन के लिए, तो एनडीए में रिटन एग्जाम हुआ, वो काफ़ी ठीक ठाक था। और एनसीसी वगैरह हम लोग ने किया था, तो उससे फौज से काफ़ी ज़्यादा उससे जानने को मिल गया कौन सा हथियार कैसे काम करता है। ये वो एक जुनून हो गया कि भाई हम लोग को ये कॉन्फिडेंस था ना कि फौज में हो जाएंगे तो ट्रेनिंग की कुछ खास जरूरत नहीं पड़ेगी, हम लोग तो इसे बहुत बहुत हद तक जानते हैं हथियारों के बारे में। सब होने के बाद वहाँ पे क्या होता है कि ये सिलेक्शन काफ़ी प्रोसीजर काफ़ी कॉम्प्लेक्स होता है, वहाँ मेडिकल जांच होती है हर चीज़ का। मेरा हाथ काफ़ी टेढ़ा है, अभी इतना टेढ़ा होने की वजह से दोनों हाथ कि मतलब अब मेडिकली आउट कर दिया जाए। अब मेडिकल आउट होने की वजह से ये सब चीज़ें सही नहीं हो सकती हैं। तो यही एक तो वही था मेरे लाइफ का, इसके आगे हमने कोई सपना ही नहीं देखा था कि हमको कुछ और भी करना है। शुरू से ही फौज में ही जाना था हमको। अब हमारे लिए तो एकदम विकट परिस्थिति हो गई, साथ ही साथ फाइनेंशियली भी दिक्कत हो गया। अब क्या करें, तो नॉर्मल एक सरकारी स्कूल से इंटर था मेरा, फिर एक नॉर्मल ग्रेजुएशन किए, ग्रेजुएशन बीएससी। अब इसमें फाइनेंशियली दिक्कत भी बहुत ज़्यादा आ गया। इन दिक्कत में सबसे ज़्यादा साथ दिया मेरे तीन दोस्तों ने, सोनू सोनू शर्मा, पवन सिंह। इन दोनों ने मेरे को फाइनेंशियली बहुत हेल्प किया ग्रेजुएशन के दौरान। बाकी लोग की फाइनेंशियली ठीक थी, हेमंत की भी सही नहीं थी, तो वो सेल्फ डिपेंडेंट था। तो हेमंत ने कहा कि एक काम कर तो भाई, चलो तुम भी को मैंने टीचिंग में ले आते हैं। तो उसने क्या किया, हम एक कोचिंग में गए, वहाँ पे मतलब काफ़ी स्टूडेंट जो थे, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं थे, नॉर्मल था कोचिंग वहाँ पे। वहाँ हम गए तो हमको फर्स्ट दिन केवल छः लड़के मिले, और छः लड़के में अजीब सा माहौल हो गया। वो हमको, मेरी दाढ़ी उड़ी भी नहीं थी, तो अजीब उनको लगा कि तो हम ही लोग के बीच का है। तो हम छः बच्चे को पढ़ाएं, हमको भी खुद एम्बेरस फील हो रहा था कि ये लोग हमको उस तरह से देख क्यों नहीं रहे हैं। अब उसको छः लड़कों से अगले दिन वो पचास हो गए, फिर सौ, डेढ़ सौ, इतना तेज बढ़ने लगा। अब वो कोचिंग वाला जो था उसको लगा कि नहीं भाई पैसा तो ठीक आ रहा है यहाँ पे, ये तो ठीक ठाक है। तो उन्होंने हमको कह दिया कि भाई देखिए सर, आपको अपना नाम, पता, एड्रेस, मोबाइल नंबर कुछ भी नहीं देना है। हम क्या, हमको ज़रूरत भी नहीं है इसकी, हमको चुपचाप पीजी वगैरह करना है यहाँ पे। हमारी तो फौज का सपना टूटा था, समझ में नहीं आ रहा था करे क्या करें यहाँ पर, क्योंकि लाइफ बड़ी अजीब चीज़ होती है, जब तक आपको समझ में आएगी आधी बीत चुकी रहती है। यहाँ लाइफ में क्या होता है, सोचेंगे क्या, बनेंगे क्या, ख्वाहिश कुछ और चीज़ की रहती है। यही है ज़िंदगी, सबको इसी के साथ चलना रहता है। तो हमने कहा कोई बात नहीं। उन्होंने कहा कि चलो भाई, हमारा उनको नाम पता था तो टाइटल के वजह से उन्होंने खान नाम दे दिया, खा, Khan Sir. धीरे धीरे वहाँ पे पढ़ाते रहे, वहाँ पे लड़के बहुत हो गए। वो कोचिंग वालों को पैसा ज़्यादा दिखता था, हमें हमें बच्चों का करियर दिखता था। वो कहते थे कि सर इतनी कम फी में आप इतना क्यों बता रहे हो? हम कहे सर हम कैसे करें, उनके साथ किस तरह से हम कह देंगे कि तुम्हें कम बता। इस वजह से थोड़ा सा टसल हो गया, हमको वो छोड़ना पड़ गया कोचिंग। फिर दूसरे जगह गए, तीसरे जगह, उसके बाद से हम लोग ने यहाँ पर आके अपना Khan GS research centre किए। तो हमारा यहाँ पे कुछ खास जानकारी नहीं थी पटना में, क्योंकि हम लोग गाँव एरिया से आए थे। तो यहाँ पे कुछ पार्टनर्स वगैरह को कुछ ढूंढे यहाँ के लोगों को, उन लोगों ने तो सत्यानाश ही कर दिया। उन लोगों ने सारा चीज़ छः महीने बाद उन लोगों का फुल प्लानिंग था कि कोचिंग को हड़प लेना है। उन लोगों ने कहा कि बेंच भी मेरा, कुर्सी मेरा, पंखा मेरा, सब कुछ। हम तो परेशान हो गए, मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। ये हाल कर दिया लोगों ने कि हमारे जेब में केवल चालीस रुपया बचे थे और घर लौटने के लिए नब्बे रुपये चाहिए था। हम परेशान हो गए, भाई कम से कम नब्बे तो छोड़ो, घर चले जाएं यार, पे यहाँ पे क्या कर दिया।
कोई दिमाग काम नहीं कर रहा था। तो गंगा के किनारे हम बैठे थे शाम के वक्त में, टेंशन में यहाँ पर सोचे कि अब टेंशन में जाएंगे अब रूम। तो यहाँ से जब रूम पे गए, वहाँ पे पता चला वो दरवाज़ा खटखटाए तो कोई खोल ही नहीं रहा था। बड़ा देर बाद खोले तो मुझे कहाँ थे, हम कहें यहीं पे नदी बैठे थे, टेंशन में थे थोड़ा सा। कहे कितना टाइम हो रहा है, हम कहें यही सात आठ बज रहा होगा। तो उन्होंने कहा कि घड़ी देखो, हम देखे रात का ढाई बज गया था। टेंशन से ना दिमाग काम नहीं कर रहा था, क्या करे क्या नहीं, अजीब सा माहौल हो गया था। अब हम उस बीच हम कहें कि अब क्या करना चाहिए, तो लोन लेने गए बैंक में, तो बैंक वाला कहा निकलो यहाँ से, लोन लेने चले हैं, निकलो यहाँ पे। बैंक से लोन भी नहीं मिला यहाँ पे। अब हमको समझ में आ गया कि भाई हमारे पास केवल चालीस बचा है, यानी ऊपर वाला हमको रोक रहा है यहाँ पर किसी ना किसी वजह से। तब हमने कहा कि नहीं, अब हमें हार नहीं मानना है। बुरे लोग जिंदगी में आते हैं, सबकी जिंदगी में आते हैं। शुरुआत में जब हम पटना में गए थे तो मकान लेने गए थे, उन्होंने मकान दे दिया, आधार कार्ड देखा तो उन्होंने जाति धर्म देख के कहा कि यहाँ नहीं रख सकते हैं, बाहर कर दिया। वहाँ पे एक जगह गए चाय पीने के लिए, तो मत चाय पीने के लिए नहीं, उनके यहाँ गए थे किसी काम से ऐसे ही करने, तो चाय पीने, और उसके बाद जब गए तो देख रहे हैं कि वो बर्तन चेंज कर दिया कि भाई ये, ये इनका बर्तन अलग हमारा अलग, अजीब सी फीलिंग होती है। तो देखिए जिंदगी में अगर अच्छे लोग आएंगे तो आपको खुशियाँ देंगे, लेकिन बुरे लोग से घबराइएगा नहीं। बुरे लोग आपको कुछ ना कुछ तजुर्बा देंगे, अनुभव देंगे जो कहीं किसी यूनिवर्सिटी कॉलेज में नहीं मिलेगा। बुरे लोगों का भी होना जरूरी है। इस बीच हमको एक अनुभव मिला कि भाई सब पर आप आंख बंद करके भरोसा नहीं कर सकते। अब टीचर और स्टूडेंट का एक रिलेशन भारत में बहुत बेहतरीन है, ये आदिकाल से देखा जाता है। तो हमने क्या किया ना, अब कोचिंग्स में ना स्टूडेंट्स जो थे बहुत जो पुराने थे, जिनका मान के चलिए कहीं जॉब हो गया, अभी ज्वाइनिंग लेटर का वेट कर रहे हैं या ऐसे, तो उन लोगों को रखे कि भाई देखो हम लोग को फिर से शुरुआत करनी है, क्योंकि ऐसे हम लोग छोड़ नहीं सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे क्या हो गया कि कोचिंग एक इंडस्ट्री बन चुका है, लोग इसको इनकम सोच रहे हैं। अब हम लोग आंख में इसलिए खटकते थे, हम लोग के लिए पैसे मायने नहीं रखते थे, लड़कों का पढ़ाई मायने रखता था, तो प्रॉब्लम तो सबको हो रही थी। तो हम लोगों को ये शुरुआत करनी थी। अब शुरुआत किए कैसे तैसे, थोड़ा बहुत पैसे से स्टार्ट किए लोग। अब वहां पे क्या है कि जो गरीब है पैसे मत दो भैया, विकलांग हो मत दो, कभी कोई इस तरह से जोर नहीं दिया गया। इस वजह से ही फाइनेंशियल प्रॉब्लम है। अगर अदरवाइज में आदमी पैसे के पीछे पड़ा रहता तो कोई प्रॉब्लम नहीं था। बच्चों ने ही हमको बहुत ज्यादा सपोर्ट किया और धीरे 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 ऊपर वाला सबको देखते रहता है, क्योंकि हम लोग हम दूसरे के सीसीटीवी कैमरे से बच सकते हैं, ऊपर वाले के सीसीटीवी कैमरे से नहीं बच सकते हैं। और अचानक साथ मिला, सारे बच्चे देखते देखते हमने बच्चों के लिए लाइब्रेरी भी डाला, वो पटना का सबसे बड़ा लाइब्रेरी हो गया, फिर कोचिंग बड़ा हो गया, सब कुछ सही हो गया, लड़कों का रिजल्ट आने लगा, सारे लड़के खुश हो गए, देखते देखते सब कुछ सही हो गया। तब तक अचानक बीच में आ गया कोरोना, और कोरोना ने लॉकडाउन किया और सब चीज़ घर के अंदर हो गया, और हम लोग के लिए एकदम नया अनुभव। और नॉर्मल जब कोरोना होगा, शुरुआती लॉकडाउन इतना स्ट्रिक्ट था, पता चला कि अब तो आपको ऑनलाइन ही पढ़ाना पड़ेगा। और हमारे जैसे ऑनलाइन आदमी को ऑनलाइन कुछ पता ही नहीं, फेसबुक चलाना नहीं आता हमको, सुनते हैं कि टेलीग्राम व्हाट्सअप की तरह होता है, लेकिन हमको आज तक टेलीग्राम पता नहीं चल पाया। और हमारे जैसे आदमी को ऑनलाइन आना पड़ेगा तो हम तो आफत हो गया मेरे लिए। तो हमारे गांव पे मेरा दोस्त था, उसकी फोटोकॉपी की दुकान थी, छोटी सी शॉप थी फोटोकॉपी की। अब आप समझ सकते हैं फोटोकॉपी की दुकान पे क्या इंफ्रास्ट्रक्चर, कितनी बड़ी बिल्डिंग तो होगी नहीं, छोटा सा जगह था। अब वो शटर सामने थी, शटर गिराते थे लोग, एक लकड़ी का पलाई बनाए, उस पर पढ़ाना चालू किए। पता चला आमने सामने से पुलिस की गाड़ी जाती थी तो शटर के अंदर हम लोग पड़े हैं, पसीना हो रहा है, वैसे पुलिस का सायरन आ रहा है, आवाज़ आ रहा है, लड़के कह रहे हैं सर कैसे वीडियो बना रहे हैं, कहाँ से बना रहे हैं, ना लाइट सही है ना आवाज़ सही है। हम कहे भाई हमको यही है जो है यहाँ पे। धीरे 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 लोग पसंद करने लगे यहाँ पे कि हाँ ये बात सही है। अब हमारे एक दिल्ली के हमारे एक मित्र हैं मिश्रा जी, उन्होंने सारा सेटअप किया कि ये कैमरा ठीक रहेगा, ये लाइटिंग ठीक रहेगी, ऐसे ऐसे सही रहेगा। उन्होंने बहुत बेहतर काम कर दिया, मेरे लिए अच्छा हो गया। अब इस बीच अब लड़कों का कोर्स चालू करने के लिए एप्लीकेशन बनाने लगे, तो धीरे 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 लड़के एप्लीकेशन पे देखने लगे यूट्यूब पे। और हमको तो आज तक समझ में नहीं आया कि यूट्यूब पर एजुकेशन के फील्ड को हम ऐसे देखते हैं कि वो लोग भी कमेंट करते हैं, कहते हैं कि सर हमारा किसी जनरल कंपटीशन, हम किसी कंपटीशन की तैयारी नहीं करते हैं, ना ही हमको कोई एग्जाम से मतलब है, फिर भी हम देखते हैं। हमको इस बात की इतनी खुशी होती है, इसलिए नहीं कि वो लोग हमारा वीडियो देखते हैं, इसलिए कि जो लोग पढ़ाई छोड़ दिए हैं उनको भी इस बात का अफसोस है कि हमने पढ़ाई क्यों छोड़ा, और ये कंफर्म है कि वो अपने बच्चों को या समाज को आगे पढ़ने के लिए जरूर करेंगे। और इस देश को जो पीछे गया है उसको आगे ले जाने का एकमात्र रास्ता है शिक्षा, क्योंकि शिक्षा जिसके पास रहेगी वो कभी किसी से नहीं डर सकता है, अपने अधिकार के लिए खड़ा रहेगा। तो काफ़ी खुशी होने लगी। लेकिन ऑनलाइन का हमको बहुत ज़्यादा आइडिया नहीं लगा। तो धीरे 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 क्या हुआ, संघर्ष आगे बढ़ा। अब होता क्या है कि लाइफ में कभी इंसान कोई लिफ्ट की तरह बढ़ जाता है तो उसको काफ़ी खुशी होती है, अरे बाप रे बहुत ऊंचाई पे आ गया। लेकिन जो सीढ़ियों की तरह बढ़ता है ना, ऊपर जाके उसको एक थकान होती है, लेकिन दिल से एक सुकून भी मिलता है कि मेहनत से बढ़े, तो उसके, उसके लिए ऊंचाई बहुत मायने नहीं रखती है। तो जो लोग देखिएगा ना उतराने लगते हैं, अहंकार कर देते हैं, उस सबसे लिफ्ट से बढ़ा है सब वहाँ पे। तो जीवन में कभी किसी को अहंकार तो करना ही नहीं चाहिए यहाँ पर, और ना ही दूसरे की बुराई करनी चाहिए। दूसरे की बुराई से कोई फायदा नहीं मिलता है, आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए। बुझ जाते हैं कभी दिए तेल की कमी से भी, हर बार कसूर हवाओं का नहीं होता है। सारे स्टूडेंट या जितने भी लोग रहते हैं उन्हें दूसरों के मैटर पे ज़्यादा नहीं पढ़ना चाहिए। लाइफ में हम इतना कहते हैं, हमने लाइफ में कभी किसी से बदला लेने की भावना नहीं रखा। एक एक दिल में ये रहता था हमें बदला नहीं लेना है, हमें बदलाव लाना है, एक चेंज नहीं। दूसरे के मैटर पे आप मत देखिए, दूसरे पर पीएचडी करने से बेटर है खुद पर ग्रेजुएशन कर लीजिए, क्योंकि काम आपको आना है, दुनिया आपके काम नहीं आने वाली है यहाँ पे। इसलिए बेटर खुद से करना चाहिए। और कभी भी अपनी प्रशंसा या अपने अंदर बहुत ज़्यादा कि हम तो ये कर लेंगे, ये गलत बात है। अगर किसी को सुसाइड करने का मन है तो कृष्ण भगवान ने क्या कहा था कि सुसाइड करना, अगर सुसाइड करना चाहते हो तो खुद की तारीफ कर लो, खुद की प्रशंसा कर लो, ये भी एक सुसाइड है, वो आपको आगे बढ़ने नहीं देती यहाँ पर। इसलिए हमेशा निरंतरता हाँ, जरूरी है, क्योंकि लुढ़कते पत्थर पे कभी काई नहीं लगती है। हमको भी बीच बीच में कई ऑफर आए, यहाँ आ जाइए वहाँ गए, भैया हम बहुत खुश हैं, इतने में ही हमको ज़्यादा लड़कों को हम मिनिमम फी में पढ़ाना चाहते हैं लड़कों को। और लड़कों को भी कहते हैं यार थको हारो मत, सबका पढ़ाई से मन उगता है, कौन किसको मन करता है। लाइफ में हम कभी चार बजे उठ के पढ़े ही नहीं। यहाँ पर मेरे दादाजी बोलते थे चार बजे उठ के पढ़ो, हम चार बजे उठे, छह बजे तक पढ़ाई की, पूरा दिन भर दिमाग घूमते रहा, हम कभी नहीं उठते। सुबह मेरा क्लास रहता है ना आठ बजे सात बजे, तो हमको उठना पड़ता है, और जिस दिन क्लास नहीं रहता हम बारह बजे सो के उठते हैं। आप जिस वक्त कंफर्ट हैं आप उस वक्त कीजिए। हाँ ज़्यादा अच्छा रहेगा कि अगर आप सुबह छः, हार्डली छः से सात के बीच में उठ जाएं, ये ज़्यादा अच्छा रहता है, ताकि आपके पास पूरा टाइम बचा रहे, वर्किंग के लिए, ये सही रहता है। लेकिन ऐसा नहीं कि नहीं चार बजे उठे, जब आप कंफर्टेबल है तब कीजिए। और लाइफ में स्टूडेंट को भी कहते हैं अपने बॉडी का भी ख्याल रखिए। अगर आपका नींद पूरा नहीं है, बीपी का प्रॉब्लम बहुत लो बीपी है, या फिर प्लेटलेट की कमी है, हीमोग्लोबिन की कमी है, बट आपका बॉडी सस्टेन नहीं करेगा। आप दो घंटा पढ़, पढ़ना चाहेंगे, छह घंटा, दो घंटा में उठ जाएंगे। कई लड़के कहते हैं कि हमको आठ घंटा पढ़ना है, नहीं भैया आपको आठ घंटा नहीं पढ़ना है। आप देखिए आपका बॉडी कितना देर तक उसको सस्टेन कर सकता है। आप आज आठ घंटा पढ़िएगा, दस दिन पढ़ेंगे तो एक टाइम टेबल बनाएंगे, वो टाइम टेबल पांच दिन तक फॉलो होगा, फिर फेंक देंगे उसको। जब तक आप सस्टेन कर रहे हैं तब तक ही पढ़िए, जितना में आपकी बॉडी उसको अलाउ कर रही है, जबरदस्ती नहीं कीजिए। और लड़का आजकल तो प्यार मोहब्बत की दुनिया में घूम जाता है, उसको हम समझाए या दुनिया का कोई समझाए कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि चुनाव और इश्क में किए गए वादे हवाई फायरिंग कहलाते हैं, इससे कुछ नहीं होता है। हम लोग भी बचपन में थे तो हम लोग के भी टीचर समझाते थे कि देख बाबू तुमको जो एक काम करो, तुम अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लो और तुम पढ़ लिख के जॉब वॉब हो जाए या फिर सक्सेस हो जाओ तो आके तुम लोग उसको मतलब अपने हिसाब से फिर से तू सेलेक्ट किए हो फिर से बात उत करना उसको। तो हम लोग जितने दोस्त थे, चार पांच लोग दोस्त अपने ग्रुप में पढ़ते थे, सब कहा कि हम ओके सेलेक्ट कर दे रहे हैं, हम ओके सेलेक्ट कर दे रहे हैं। आठ नौ साल बाद सक्सेस होके आ जाएगा ना तो फिर बताया जाएगा कि भाई तो हम पहले सेलेक्ट किए थे। तो सब एक भी मिले, सब एक बार हमारे दोस्त सब सब आए थे सब यहाँ पे, तो कहा कि एक उसी में बहुत बदमाश था, कहा कि चल देखते हैं लोग सबका हाल चाल लेते हैं। पता चला कोई तीन बच्चों की माँ है, कोई दो बच्चों की माँ है यहाँ पे। ये सब चीज़ें देखिए लाइफ में बहुत मायने नहीं रखती है। आप सक्सेस हो जाइए, सब कुछ होगा। जिंदगी हो या व्हाट्सअप, लोग हमेशा स्टेटस देखेंगे, क्योंकि वर्षों बाद जब लोग आपसे मिलेंगे तो आपसे हैसियत पूछेंगे, आपकी खैरियत पूछने वाला कोई नहीं रहेगा यहाँ पर। इसलिए हर हाल में आप कामयाब बनिए, चाहे जो भी हो जाए आपको कामयाब बनना ही पड़ेगा। आप जिस भी फील्ड में हैं वहां लगातार मेहनत करते रहिए, हमेशा आगे बढ़ते रहिए, दिन रात हमेशा कोशिश कीजिए कि कल का जो चीज है उससे बेटर आज हमने मेहनत किया कि नहीं किया। लेकिन अगर आप इसमें कंटिन्यूटी नहीं रखेंगे तो सक्सेस नहीं हो पाते। बहुत से लोगों के पास गरीबी होती है, पैसे कम होता है, ये समस्या थी। हम लोग के समय तो और भी समस्या थी, क्योंकि डिजिटलाइजेशन नहीं था, वो कोर्स बहुत महंगे होते थे। आजकल तो हर चीजें ऑनलाइन होने की वजह से बहुत सारी सस्ती हो गई। हम लोग तो जो न्यू ये जो मैगजीन होती थी वो उस महीने नहीं खरीदते थे, अगले महीने खरीदते थे, क्योंकि उसका दाम एकदम कम हो जाता था, तब हम खरीदते थे, कोई दिक्कत नहीं था। तो क्या दिक्कत है, वो आदमी कलेक्ट करके पढ़ते रहा। गरीबी सबके सामने होती है। हम लोग को तो चालीस रुपया छोड़ा था, घर लौटने को नहीं था, तो इसलिए Khan Sir यहाँ बन गए। नब्बे रुपया रहता तो हम घर चले गए रहते, फिर पता नहीं क्या हुए रहते। सबके देखिए, आपके जेब में गांधी हो ना हो, लेकिन दिल में एक आंधी होनी चाहिए जो एक बदलाव ला सके। अभाव में जिए, लेकिन उस अभाव के रहते हुए भी पूरी दुनिया पर एक प्रभाव छोड़ के जाइए। अभाव से कुछ नहीं होता है, समाज आपको याद रखनी चाहिए। लोग आते हैं खाली हाथ, लेकिन जब आप समाज को, इस दुनिया को छोड़ के जाइए तो अपने पीछे कुछ आदर्शों, कुछ सिद्धांतों को छोड़ के जाइए, वरना ये कहावत रह जाएगी कि खाली हाथ आते हैं खाली हाथ जाते हैं। बहुत से लोग खाली हाथ आते हैं लेकिन खाली हाथ नहीं जाते हैं। स्वामी विवेकानंद, एपीजे अब्दुल कलाम, क्या ये खाली हाथ आते हैं? खाली हाथ आए जरूर थे, लेकिन खाली हाथ ये गए नहीं। हमारे लिए कुछ आदर्श, कुछ उम्मीदें छोड़ के चले गए।